दोस्तों, क्या आप तैयार हैं नई Swift 2024 के जादुई जर्नी पर निकलने के लिए? आज हम इस मॉडर्न कार की हर एक फीचर को बारीकी से जानेंगे। क्या आप जानते हैं कि इस नई Swift में क्या डिफरेंट है? कैसे यह अपने पिछले मॉडल से अलग है? आज हम इसके डिजाइन, परफॉर्मेंस और टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस पर गहराई से चर्चा करेंगे। इसके साथ ही हम यह भी देखेंगे कि कैसे यह कार भारतीय सड़कों के लिए उपयुक्त है। तो बने रहिए हमारे साथ और जानिए कि क्या वाकई में Swift 2024 है आपके सपनों की कार। चलिए शुरू करते हैं यह रोमांचक सफर। सबसे पहले शुरू करते हैं इसके इंजन स्पेसिफिकेशन से। Swift 2024 में होगा 1198 सीसी का दमदार पेट्रोल इंजन। इसमें फोर सिलेंडर्स होंगे, जिससे इसकी परफॉर्मेंस और भी बेहतर होगी। क्या आप जानते हैं कि हर सिलेंडर में फोर वाल्व्स होते हैं जो इसे और भी ज्यादा एफिशिएंट बनाते हैं? इस कार का फ्यूल टाइप पेट्रोल होगा। लेकिन क्या आपको पता है, भारत में इसके स्पेक के हिसाब से Swift 2024 में 5 स्पीड मैनुअल और 5 स्पीड एएमटी के साथ 2WD setup मिलने की संभावना है। लेकिन क्या आपने सुना है कि इस बार Swift 2024 में माइल्ड हाइब्रिड टेक्निक नहीं मिलेगी? यह एक दिलचस्प बदलाव है, है ना? क्या आप भी इसके लिए उत्सुक हैं? Swift 2024 की लंबाई होगी 3860 mm, चौड़ाई 1695 mm और ऊंचाई 1500 mm। यानी कि यह मॉडल पिछले Swift से 15 mm लंबा, 30 mm ज्यादा ऊंचा और 40 mm कम चौड़ा हो सकता है। लेकिन इसका व्हील बेस पहले की तरह ही रहेगा। अब सवाल उठता है कि इन बदलावों का असर क्या होगा? क्या इससे Swift का लुक और भी आकर्षक हो जाएगा या इसकी ड्राइविंग एक्सपीरियंस में कोई बड़ा बदलाव आएगा? इस नई Swift में बदलाव का मतलब है बेहतर स्पेस मैनेजमेंट और आरामदायक ड्राइविंग अनुभव। ज्यादा लंबाई और ऊंचाई से कार के अंदर ज्यादा जगह मिलेगी, जो लंबी दूरी की यात्रा के लिए आदर्श है। लेकिन क्या इसकी कम चौड़ाई से पार्किंग में आसानी होगी? यह तो हमें इसके लॉन्च होने पर ही पता चलेगा। दोस्तों, Swift 2024 न सिर्फ अपने परफॉर्मेंस के लिए जानी जाएगी, बल्कि इसका स्टाइलिश लुक भी लोगों को खूब भाएगा। Swift 2024 आ रही है नौ आकर्षक रंगों में। तो चलिए देखते हैं कि ये रंग कौन-कौन से हैं। इसमें आपको मिलेंगे white, red, red dual tone, orange, light grey, grey, blue, blue dual tone और ब्लैक जैसे कलर्स। Swift 2024 का इंटीरियर लेआउट मारुति की मौजूदा कारों जैसे फ्रॉन्क्स, बालेनो और ब्रेजा से मिलता-जुलता होगा।
इसमें आपको मिलेंगे कई बेहतरीन features. सबसे पहले बात करते हैं इसके 9 इंच के टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम की, जिसमें वायरलेस एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कार प्ले की सुविधा होगी। आपको बता दें कि यह फीचर आपके ड्राइविंग अनुभव को और भी ज्यादा सुखद और आसान बनाएगा। इसके अलावा Swift 2024 में होगा 360 डिग्री पार्किंग कैमरा, जिसमें डैश कैम सपोर्ट भी मिलेगा। यह फीचर न सिर्फ पार्किंग के समय आपकी मदद करेगा, बल्कि आपके यात्रा के हर पल को रिकॉर्ड करके रखेगा। और हाँ, क्या आपने सुना है कि इसमें मिलेगा क्रूज कंट्रोल? यह लंबी ड्राइव के दौरान आपकी थकान को कम करेगा और आपको देगा एक आरामदायक ड्राइविंग अनुभव। इसके साथ ही Swift 2024 में होगा ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, जो आपके केबिन का तापमान हमेशा आरामदायक बनाए रखेगा। और स्टीयरिंग पर मौजूद बटन्स की मदद से आप बिना ध्यान भटकाए म्यूजिक और अन्य सेटिंग्स को कंट्रोल कर सकेंगे। और तो और Swift 2024 में होगा push button start stop feature, जो आपको देगा एक हाईटेक ड्राइविंग अनुभव। ये सभी features मिलकर Swift 2024 को बनाते हैं एक परफेक्ट चॉइस, खासकर यदि आप तकनीकी और आरामदायक features को पसंद करते हैं। अब बात करते हैं न्यू Swift के एक्सटीरियर की, तो इस वेरिएंट में आपको ग्रिल और दोनों बम्परों में क्रोम प्लास्टिक इंसर्ट्स नहीं मिलेंगे। और हाँ, इसमें रियर स्पॉइलर और डोर प्रोटेक्टर्स भी नहीं होंगे, लेकिन आपको मिलेंगे 15 इंच के स्टील व्हील्स, जिन पर स्टाइलिश कवर्स लगे होंगे। एक रोचक बात यह है कि इस बेस मॉडल में भी आपको एलईडी हेडलैम्प्स और डीआरएल्स मिलेंगे, लेकिन फॉग लैम्प्स इस मॉडल में नहीं होंगे। सेफ्टी पर नजर डालें तो इसमें आपको मिलेंगे high beam assist, stronger body structure, parking assist, blind spot monitoring, enhanced airbag system, lane departure warning जैसे safety features. Maruti Suzuki की यह नई पेशकश, जो कि अप्रॉक्सीमेटली सिक्स लाख रुपए की शुरुआती कीमत पर 1 मार्च 2024 तक लॉन्च होने वाली है, एक न्यू और अट्रैक्टिव कार होने का वादा करती है। तो दोस्तों, यह थी हमारी नज़र से Maruti Suzuki Swift 2024 की एक झलक। आपको इस नई Swift का कौन सा फीचर सबसे ज्यादा पसंद आया? क्या आप इस नई और उन्नत Swift को अपनी अगली कार के रूप में देख रहे हैं? अपने व्यूज हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और हाँ, अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना न भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप इस तरह के और भी रोचक वीडियो देख सकें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।